भारत के प्रदेश उत्राखंड की एक ऐसी जगा है जो पूरे भारत में शायद सबसे जादा खूबसूरत मानी जाती है और वो जगा है उत्राखंड की कैपिटल धैरादून जी हाँ उत्राखंड का धैरादून जो की उत्राखंड की कैपिटल होने के साथ साथ गेटवे है उत्रागंड की सारी बड़ी attractions का धैरदुन के पास ही आपको उत्रागंड के सबसे बड़े बड़े और सबसे famous tourist destination मिलेंगे जैसे की रिशिकेश, हरीदवार और मसूरी हाला की बहुत कम लोग ये जानते हैं कि खुद धैरदुन में भी बहुत सारी ऐसी जगाएं घूमने के लिए हैं जहां पर आप एक बहुत ही बड़िया weekend getaway या फिर holiday मना सकते हैं नमस्कार दोस्तों मिरे नाम है Dr. Anuj Bunsan and welcome to Anuj Bucket आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं धैरदुन की सारी top places to visit और धैरदुन के आसपास घूमने वाली कौन-कौन से जगाएं हैं इसी वीडियो में हम आपको बताएगे इन सारी जगाओं के नाम, उनकी timing, उनकी entry ticket और कौन-कौन सी चीजे हैं जो आपको इन जगाओं में घूमने से पहले ध्यान रखती हैं तो हमारी top places to visit in धैरदुन की ये वीडियो एंड तक देखना क्योंकि इसके end में हम आपको एक ऐसी travel agency का नाम भी बताने वाले हैं जो आपको धैरदुन और उत्राखंड के बहुत ही अच्छे packages, बहुत ही अच्छे rate पे दे सकती है तो अगर आप नए हैं तो हमारा चैनलन जरू subscribe करें बस दबाई ये लाल बटन जिसके बाद आप दबा सकते हैं घंटे का निशान तो चलिए शुरू करते हैं अपनी top places to visit इन धैरदुन की ये वीडियो जिसमें आज इस वीडियो में दिखाई जाने वाली हर एक जगा की exact map location आपको हमारे description में दिए गए Google Maps की link पे मिल जाएगी जिसमें सबसे पहली जगा है number 1, Robber's Cave तो guys हमारी अगली जगह है धैरदुन का सबसे बड़ा hidden jam locally सबसे famous यहां का Robber's Cave जिसे गुच्चूपनी Robber's Cave की नाम से भी जाना जाता है यह Robber's Cave की सबसे खास बात यह है कि यह यहां की locals को सब जादा बता है इंटरनेशनल नेशनल टोई जो धैरदून आते हैं उनके हैं उतने अंदर तक आप जा सकते हों यह ट्यूरिस के लिए बिल्कुल safe caves है और कहते हैं कि यहां की formation एक natural formation है और यह भी मैना जाता है कि इन caves में पहले के जमाने में Robber's और Lutere आकर अपना hideout बनाते थे जो कि यहां पे चलते बिरते लोगों को लूटते थे वो यहीं पर आके चुकते थे इसलिए जगा के नाम Robber's Cave पड़ा है वाला कि यह जगा ट्यूरिस के लिए खोल दी गई और आज के समय पे धहरदून की बहुती बड़ी hidden jam है जिसको आपको एक में एक बर विजट जरूर तरना चाहिए यहां पर अगर आप गुंडीचा caves के अंदर पान जिए यहां अब दर्शन कर पाएंगे शिवजी के जिए जो की हिंडियों के देव में से एक देव हैं उन्ही का एक बहुती प्रसिद मंदर धैरादून में स्थित है जिसका नाम है टपकेश्वर महादेव मंदर अब इस मंदर की सबसे खास बात यह है कि सबसे पहली मंदिर के गुफाओं में ही आकर रहा करते थे तभी से यह मंदिर बहुत ज़ादा प्रसिद है इस मंदिर के अंदर जो शिवलिंग से थे कहते हैं उस शिवलिंग पे लगाता पानी टपकता रहता है और साल के सारे के सारे 12 महीने यह होता रहता है टपकेश्वर शब्द मना ह यहाँ पे दर्शन करने आते हैं तो आपको दो से तीन घंडे दर्शन के लिए लग सकते हैं इस मंदिर के अंदर जाने के बाद आपको पता चलेगा कि यह मंदिर एक गुफाओं में बसा है जिसमें आपको सर जुखा के नीचे चलना पड़ेगा और आपको शिवजी के सा अब डियर ही नहीं बलकि और काफी सारे स्पीशीज के अनिमल आप देख सकते हैं इस जगह पर आपको देखने को मिलेगा एक स्पॉटेट डियर, पीकॉक्स, रबिट्स और कई सारे तरीके की वर्ड्स इस डियर पार्क में आने के बाद आपको धहरादून की असली देखने को मिलेंगी, सबसे पहला है यहां का वर्ल्ड पीस पोगाड़ा जो के आपको मेरे पीछे दिख रहा है बाकी दो हैं बुद्दा जी की मूर्तिया, ऐसे वर्ल्ड पीस पोगाड़ा पूरी दुनिया में काफी जगहों पे हैं और यह सिंबल हैं वर्ल्ड पीस यान बलकी इंटरनेशनल नैशनल दोनों तरीके के ट्यूरिस देखेंगे, यह मौनस्ट्री दहरादून का एक स्पिरिशल सेंटर है और यहां पर आपको कई सारे मौंक्स भी रहते वे मिलेंगे, कहते हैं इस मौनस्ट्री की चारो तरफ रोलिंग बेल्स लगी है, ऐसा माना ज नमबर पांच, लच्छी वाला जो आप पिकनिक और पानी का मज़ा लेंगे, वो आप कहीं भूली नहीं पाएंगे, लच्छी वाला नेचरल पार्क में आप बोटिंग भी कर सकते हैं, और बच्चों के लिहां पर ट्रैंपोलीन भी अवेलेबल है, यह जगह एक ऐसी जगह है, जहां आप अंदर अपने टू विलर या फोर विलर के साथ जा सकते हैं, और यहां पर आपको पूरा दिन कैसे बीच जाएगा, आपको पता ही मी चलेगा, अगर आपको नीचर से प्यार है, और आप चाहते हो कि नीचर से जड़े हुए, मैन वेड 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 देखो, तो आप लच्छी वाला नीच नहीं लगती, स्विमिंग की कोई फीस नहीं लगती, और अगर आप खाएंगे पहेंगे, तो आपको इसके अलग से पैसे देने पड़ेगे, इस पार्क की टाइमिंग है, सुबह 7 बे से लेके शाम को 7 बजे तक, और यहां की एंट्री फीस कुछ इस तरीके से है, यहां प पूरा पार्क अपने 80 रुपे की टिकेट में आप घूम सकते हैं, नमबर 6, इसे यहां का घंटागर भी बोला जाता है, और आप इस जगा को देरादुन का सिटी सेंटर भी कह सकते हैं, इस क्लॉक टावर की सबसे खास बात यह है, कि यह बनवाया गया था 19 सदी में जब पूरे समय देख सकते हैं, और इसे देखने की कोई फिस नहीं लगती, नमबर 7, सहस्त्र धारा, सहस्त्र धारा, जिसका मतलब होता है, हजार धाराय मिलके जब एक नदी बनाती हैं, तो उसे सहस्त्र धारा बोलते हैं, और यह जगा आपको धारादुन में लोकेटिड मिलेगी, अगर आप अपनी माइन की शांती के लिए एक वाटर थेरेपी चाते हैं, तो सहस्त्र धारा सबसे बड़िया जगा है जाने के ल जिसमें आपको जूले और राइट्स के साथ साथ water activities भी करने को मिलेगी, सहस्त्र धारा लोग नहाने, meditation करने और एक natural therapy लेने के लिए आते हैं, यह जगा टूरिस्ट के लिए पूरे साल खुली होती है और यहाँ आना बिलकुल free है, हाला कि यहाँ पर नहाने या बात लेने का समय है, सुबा आठ बिजे से लेके शाम को साथ बज़े तक का, नमबर आठ, तपोवन मंदिर, गाइज हमारी अगली जगा है ये, इस जगा का नाम है वैदिक साधना आश्रम तपोवन मंदिर, जी हाँ, इस जगा को तपोवन आश्रम के नाम से भी जाना जाता है, और ये जगा वेद ज्यान के लिए सबसे आदा प्रसिद है, इस जगा का इनाउग्रेशन के आगया था, 1949 में, महात्मा आनन स्वामी जी के संयोग से, गुरु गुर्मुक सिंग जी के दौरा, कहते हैं उस सबय ये आश्रम धेरादुन से कुछी दूरी पे एकदब जंगलों म यहां के तिवतियन मार्केट, यहां के एक इस rate है, जाइक आए जान ने कर सकते हैं, हई हएं अग्सी जगार आप कपडों सेंगये दे एक हिस्सा बन गये था, यहां पर एक मार्केट बनाई गária है, जहां पर टेवतियन मार्केट का अए लगे सक्क्तिते हैं, करने आज कर लोग दूर दूर से आते हैं इस जगह पर इतनी वार्गेनिंग होती है कि जैसे दिंदी के पाली का बजार में होती होगी जी हाँ अगर आप यहाँ पर शॉपिंग करने आ रहा है कुछ भी तो यहाँ पर फर्स्ट कॉपी बहुत सारे ब्रैंड्स के मिलेगी और यहाँ आना बिल्कुल फ्री है नंबर 10 पल्टन बजार गाइस हमारी अगली जगह है दैरादून की सबसे बड़ी मार्केटों में से एक यहाँ का पल्टन बजार अगर आप दैरादून आ रहे हैं और आपको शॉपिंग करनी है तो पल्टन बजार से अच्छी जगह हो न पल्टन बजार वैसे तो पूरे समय खुला होता है लेकिन इसकी शॉप्स की टाइमिंग है सुबह 10 बे से लेकि रात को 9 बे तक की और यहाँ आना बिल्कुल फ्री है अब बात करते हैं उन जगाओं की जो की धहरादून के आसपास पड़ती है और जो की बहुती बड़ी-बड़ी टूरिस्टिक डेस्टिनेशन है जिसमें सबसे पहले आता है मसूरी जी हाँ मसूरी जिसे पहाडो की रानी यानि की कुईन्स ओफ हिल्स भी बोला जाता है ये उतराखंड की एक बहुती बड़ी टूरिस्टिक अट्रेक्शन है मसूरी की माल रोड यहां का जौर्ज एवरेस्ट यहां तक की यहां का कंपनी गार्डन भी पूरे भारत वर्ष में टूरिस्ट के बीच बहुत जादा मशूर है मसूरी एक ऐसी जगह है जहां टूरिस्ट पूरे साल आते हैं इनफेक्ट यहां पे सैटरड़े और संड़े को तो इतने टूरिस्ट आते है कि यहां की रोडों पे आपको बहुत जादा ट्रैफिक भी देखने को मिलेगा मसूरी फेमस है अपने खूपसूरत मौसम, साफ हवा और सुन्दर वातावरन के लिए यहां पर आने के बाद आप इसकी माल रोड में पूरी शाम घूम सकते हैं और यहां पर आपको खाने पीने की भी बहुत सारी जगाए मिलेंगी इनफेक्ट कई बार तो मसूरी में लोग सिर्फ आते ही इसलिए है कि शाम को माल रोड पे अपना होटेल लेकर हर शाम माल रोड में गीड़ी मार सके और उसमें अपनी पूरी फैमिली के साथ इंजॉय कर सके वैसे तो मसूरी आप कभी भी आ सकते हैं लेकिन हमारा सज्जेशन रहेगा कि मसूरी आने के लिए आप किसी भी छुट्टी का दिन इस्तमाल ना करें क्योंकि उस समय महाँ बहुत भीड होती है नमबर 13 रिशिकेश जी हां रिशिकेश और हरिद्वार भी एक ऐसी जगाएं हैं जो धहरत उन्टे सर्फ एक घंटी की दूरी पे आपको मिलेंगी और ये पूरे भारत परश की बहुती बड़ी ट्यूरिस्टिक अट्रक्शन मानी जाती है रिशिकेश वो जगा है जहांपर माता गंगा पहाड़ों से निकल कर धर्ती से मिल जाती है और ये जगा दी योगा कैपिटल ऑफ दी वर्ल्ल के नाम से भी मशूर है रिशिकेश में सबसे सुन्दर जगाएं देखने के लिए हैं यहां की गंगा की आरती जो की कराई जाती है त्रिवेनी घाट पे, रिशिकेश के खूबसूरत मंदिर, यहां का राम जूला और रिशिकेश के एडवेंचर स्पोर्ट्स भी पूरी दुनिया भर में बहुत मश रिशिकेश में लोग दूर-दूर से कैंपिंग करने भी आते हैं क्योंकि गंगा रिवर के बगल में कैंप लगा के रहना बहुत लोगों का ड्रीम ट्रैवल भी होता है रिशिकेश में आपको दुनिया भर के कैफेस और खाने पीने की जगाएं भी मिलेंगी जो की गंगा धैरादूर और मसूरी तो पूरी तरह घूम पाएं धैरादूर और मसूरी की 3 दिन की आईटनेरी आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रही होगी आप स्क्रीन पस्कर करके ये आईटनेरी देख सकते हैं unpleasant हमने सिर्फ ये itinerary ही नहीं बलकी complete travel guide to मसूरी और धैरादून की एक separate भी देख सकते हैं, अब आपको बताते हैं उस travel agency के बारे में, जिससे booking करके हमने पूरा धहरादून और मसूरी घूमा, ये package हमने book किया था ज्यानरचनाTools.com से, जी हाँ, ज्यानरचनाTools.com आपको मसूरी और धहरादून के अलग-अलग packages प्रोवाइड कराती है, जिसमें आ मसूरी या पिर कहीं और का भी package book कर सकते हैं, तो ये थी हमारी top places to visit in धहरादून की वीडियो, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई है, अगर पसंद आई है तो like करें, नहीं है तो subscribe करें, और अगर आपको लगता है कि आप इस list में कुछ add-on कर सकते हैं, तो हमारी comments में जरू तो आज हमारी app डाउनलोड करें और बहां जाके लें किसी भी जगा की complete travel guide, so it was very nice to be with you again, be well, namaste.